हेलो एवरीवन, नमस्ते, welcome to diet Kundali. आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ dinner recipe for weight loss. ये एक high protein high fibre dinner recipe है फ्रेंड्स। इस रेसिपी की सिंगल सर्विंग में हमें 362 calories मिलती हैं और इस रेसिपी को बनाना भी बहुत आसान है। साथ ही साथ ये एक gluten free recipe होने के कारण से जिन्हें भी gluten sensitivity की इशू है वो ले सकते हैं। pcod की इशू है, thyroid के इशू है, diabetes में ब्लड शुगर लेवल बढ़ा हुआ है या फिर high cholesterol की इशू है तो भी आप इस रेसिपी को अपने डाइट प्लान में डिनर के टाइम पे ईजिली ऐड कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज की इस weight loss recipe को किस तरीके से बनाना है। वीडियो को शुरू करने के पहले आप सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ high protein high fibre moong dal pakodi की रेसिपी, या फिर आप इसे डाइट पकौड़ा भी बोल सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। इसे बनाने के लिए मैं यहाँ पर एक कप भरकर स्प्राउटेड मूंग ले रही हूँ फ्रेंड्स। मैंने एक्चुअली करीब 60 ग्राम का मूंग दाल लिया था। स्पून से बोलूँ तो छः चम्मच भरकर मैंने मूंग दाल लिया था। उसको अच्छे से वॉश कर कर पानी में उसे ओवरनाइट सोक होने के लिए रहने दिया था। फिर नेक्स्ट मॉर्निंग उसे मैंने कपड़े में बांध दिया, तो बाय द नाइट टाइम उसमें इस तरीके से स्प्राउट्स आ गया था फ्रेंड्स। सो अगर आप 60 ग्राम का मूंग दाल ले रहे हैं, अक्खा मूंग लीजिए या फिर टूटा वाला लेंगे तो भी चलेगा। टूटा वाला लेंगे तो उसमें स्प्राउट्स नहीं बनेगा। उसको वॉश करके भिगो के रखेंगे तो उसका जो वेट है सोख होने के बाद करीब करीब डबल हो जाता है। सो, अभी इस मूंग दाल को मैंने एक बार अच्छे से वॉश कर लिया है। इसे मैंने मिक्सर ग्राइंडर में ऐड किया है। साथ में मैं यहाँ पर थोड़ा सा अदरक ऐड कर रही हूँ। मिर्ची आप अपने स्वाद के अनुसार ऐड करिएगा। थोड़ा सा मैं इसमें धनिया पत्ती ऐड कर रही हूँ, जीरा थोड़ा सा डाल लेना है, नमक ऐड करना है और इसे हमें ग्राइंड करना है। ग्राइंड करते वक्त ध्यान ये रखिएगा कि पानी बिल्कुल भी मत डालिए, लेकिन अगर वो पिस नहीं रहा है बराबर तो पाँच से लेकर छः चम्मच तक का ही पानी ऐड करिएगा, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है। चूँकि हम मूंग वड़ी बनाएंगे तो इसका पेस्ट थोड़ा थिक होना चाहिए, तभी वड़ी बन पाएगा। सो, मैंने कुछ इस प्रकार से इसका पेस्ट बना लिया था फ्रेंड्स। बहुत टेस्टी बना था ये, मतलब नमक मिर्ची सब एकदम परफेक्ट था। सो खाने में उसका स्वाद बहुत बढ़िया था। अभी मैंने इस पेस्ट को एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लिया है और यहाँ आप ये जो देख रहे हैं ना, एक जाली लिया हुआ है मैंने। इस जाली में थोड़ा सा मैंने तेल से उसको अच्छे से ग्रीस कर लिया था और अभी ये जो मूंग दाल वड़ी का जो पेस्ट है ना, इसे मैं बेसिकली इस जाली के ऊपर थोड़ा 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 करके रख रही हूँ और अभी हम इसे स्टीम करेंगे। सो, जो इडली का स्टैंड है ना, उसमें मैंने पहले ही तीन कप का पानी ऐड करके अच्छे से गर्म कर लिया था और इस जाली को उसमें रख कर ऊपर से प्लेट से ढक दिया मैंने और करीब सात से लेके आठ मिनट तक इसको स्टीम होने के लिए छोड़ दिया था।
सात से लेकर आठ मिनट के बाद यहाँ पर देखेंगे तो ये परफेक्टली स्टीम हो गया था। सो टूथपिक है ना, टूथपिक से मैं थोड़ा सा प्रेस करके देख रही हूँ क्या ये प्रॉपरली स्टीम हुआ है कि नहीं। तो टूथपिक एकदम क्लीन आ रहा है फ्रेंड्स, दैट मीन्स कि हमारे जो मूंग वड़ीज़ हैं ये प्रॉपरली बनकर रेडी हैं। आप चाहें तो इस तरीके से स्टीम्ड मूंग वड़ी भी ले सकते हैं, या तो फिर आप चाहें तो इसे थोड़ा फ्राई भी कर सकते हैं। सो पैन में अभी मैंने एक चम्मच का तेल ऐड किया है, थोड़ा सा राई ऐड किया है और एक मीडियम साइज़ का प्याज फाइनली चॉप करके मैंने ऐड किया है। इसे अच्छे से फ्राई कर लेना है। आधा शिमला मिर्च को भी मैंने लॉन्ग स्लाइसेस में कट करके फ्राई कर लिया है फ्रेंड्स। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ स्टीम्ड मूंग वड़ी और इसे एक दो से लेकर तीन मिनट तक हमको स्लो टू मीडियम फ्लेम में फ्राई करना है। हमारा जो healthy dinner recipe है ये बनकर रेडी है। इसे मैंने प्लेट में सर्व कर लिया है फ्रेंड्स और ऊपर से मैंने इसमें थोड़ा सा हर्ब्स का मसाला ऐड किया है। ये टोटली ऑप्शनल है, आप डालना चाहें तो डालिए, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। ये सिंगल सर्विंग है फ्रेंड्स, यानी जितना बना हुआ मूंग वड़ी है ना, ये पूरा का पूरा हम हमारे डाइट में डिनर के टाइम पे ऐड कर सकते हैं। इस प्लेट में हमें calories 362 calories मिलती हैं, प्रोटीन 18.95 ग्राम्स है, करीब करीब 19 ग्राम का प्रोटीन मिल रहा है फ्रेंड्स, काफ़ी अच्छी मात्रा में है। कार्बोहाइड्रेट की बात करूँ तो 46 ग्राम है, फैट 10 ग्राम है और फाइबर 20.28 ग्राम्स है। फाइबर और प्रोटीन इस रेसिपी में बहुत अच्छी मात्रा में मिल रहा है, सो ज़रूर आप इस रेसिपी को ट्राई करके देखिएगा और आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। बस परफेक्टली उसमें मिर्ची और नमक ऐड कर लीजिएगा। सो फ्रेंड्स, इस रेसिपी को आप जब भी ट्राई करेंगे अपने फीडबैक्स नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करिएगा। इसके साथ ही साथ इसकी एक पिक्चर लेकर मेरे साथ इंस्टाग्राम में भी ज़रूर शेयर करिएगा। मेरे इंस्टाग्राम का आईडी है Diet Kundali 24, आप मुझे वहाँ पर भी फॉलो कर सकते हैं। आई होप आप सभी को मेरा ये आज का वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव सबके साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा। Thank you, thank you so much. फिर से मैं मिलती हूँ आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। Until then bye, take care.